नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Dr. Chirag Bhandari और मैं एक एंड्रोलॉजिस्ट हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि सिगरेट से आपकी सेक्सुअल लाइफ कितनी ख़राब हो सकती है। आपको पता है सिगरेट में 69 ऐसे केमिकल्स हैं जिससे कैंसर हो सकता है। ये आपको पता होगा कि सिगरेट आपके ब्रेन को, हार्ट को, लंग्स को, बाकी जितने भी ऑर्गन्स हैं सब में कुछ ना कुछ डैमेज करती है, पर सेक्सुअल लाइफ में इसका काफ़ी ज़्यादा डैमेज होता है। सिगरेट पीने से erectile dysfunction हो सकता है, मतलब नपुंसकता हो सक-, हो सकती है। क्यों? क्योंकि सिगरेट में जो केमिकल्स होते हैं वो ब्लड फ्लो को कम कर देते हैं, जो आर्टरीज होती है उनको डैमेज कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, तो आपका ब्लड फ्लो हो नहीं पाता और उससे आपका इरेक्शन नहीं आ पाता। एक स्टडी हुई थी यूनाइटेड स्टेट्स में, उन, वहाँ उसमें ये पता लगा, लगा कि जो लोग 20 या 20 से ज़्यादा सिगरेट पीते हैं दिन की, उनको 60% ज़्यादा चांसेस होते हैं erectile dysfunction होने के, नपुंसकता होने के। पर अच्छी बात यह है कि अगर आप वो सिगरेट smoking छोड़ दो, एक साल में आपका 25% रिकवरी वापस हो सकती है। तो सिगरेट पीने से नपुंसकता हो सकती है। दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है अराउज़ल की, कि आपका अराउज़ल जो होता है, एक्साइटमेंट होता है, वो कम हो जाता है आपके पार्टनर के थ्रू अगर आपने सिगरेट जस्ट पहले पी होती है सेक्सुअल एक्टिविटी से। तीसरी चीज़ है कि फर्टिलिटी प्रॉब्लम्स हो सकती है, स्पर्म काउंट कम हो जाता है, सीमन वॉल्यूम कम हो जाता है, मोटिलिटी कम हो जाती है, मॉर्फोलॉजी ख़राब हो जाती है, तो इनफर्टिलिटी हो सकती है। और चौथी चीज़ है आपका स्टेमिना ख़राब हो जाता है, आपको ब्रेक लेना पड़ता है, आपकी सांस फूल जाती है, तो इजैकुलेशन भी आपका जल्दी होने के चांसेस हो जाते हैं। तो सिगरेट से बहुत सारे नुकसान हैं, इसीलिए बंद करिए सिगरेट।